तो आज के इस वीडियो में हम दो exercise का comparison करने वाले हैं pull ups और lat pull downs इन दो नमर से कौन सी exercise बेटर है अगर हमारा goal है back muscles को grow करने का तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो देखे हम किसी भी exercise को ऐसे सही या गलत नहीं बता सकते हैं हमें देखना पड़ता है कि वो exercise के इस person को recommend की जा रही है उस person का exercise experience कितना है और उन exercise का movement pattern क्या है कौन सी muscles involved है हमें ये सब देख के हम बता सकते हैं कि हाँ इस particular बंदे के लिए exercise सही है और इस particular बंदे के लिए exercise सही नहीं है सबसे पहले हम शुरू करते हैं beginner से तो देखो माना दोनों ही exercise हमारी दोनों का movement pattern similar है बस फर्क इतना है कि एक में हम weights के साथ machine में कर रहे हैं और एक में हम खुद का body weight pull करते हैं जो movement हो रहा है वो आप इन वीडियोस में भी देख सकते हैं पूरा similar ही होता है अब beginners के point of view से करें बात करें तो देखिए majority of the beginners जो होते हैं वो pull ups नहीं कर पाते हैं और उसका reason क्या होता है pull ups में ना हमें अपने इन दोनों हाथों से पूरे body weight को pull करना होता है अपने पूरे शरीर के बजन को उठाना होता है और किसी भी beginner में इतनी ताकत नहीं होती इतनी strength नहीं होती कि वो अपने इन हातों से पूरा body weight को pull कर पाएं तो उस case में उनके लिए lat pull down एक friendly exercise हो जाती है क्योंकि lat pull down में आप weight को अपने fitness level के according adjust कर सकते है आप उसे कम भी कर सकते है आप उसे भढ़ा भी सकते हो pull ups में उनके body के weight को कम नहीं कर सकते है हमारे पास ऐसा कोई option नहीं है तो उस case में pull ups एक beginner friendly exercise नहीं रहती है pull ups में दूसरी चीज़ या जाते है कि pull ups में back muscles के इलावा और भी कई सारी muscles involved होती है जब भी हम pull ups करते हैं तो हमारी काफी ज़्यादा stabilizing muscles उसमें involved होती है movement को करते हुए body को stable लखने के लिए ताकि हम जब उपर और नीचे जा रहे हैं pull ups करते हुए तो हमारी body stable रहे इदर उदर जूले ना तो उसके लिए हमें अपनी core muscles को भी involve करना पड़ता है ताकि body swing ना करें हम momentum का use ना करें reps को perform करते हैं तो देखिये muscle को जब grow करना होता है तो उस muscle को failure तक hit करना होता है हमें उतने reps perform करने होते हैं कि हमारा वो muscle उसके बाद और reps ना गर पाई से कहते हैं भी failure reach करना तो muscle growth और muscle hypertrophy कले failure तक reach करना जरूरी होता है बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता है जब वो pull ups करते हैं तो उनकी stabilizing muscles जो होती है वो पहले failure reach कर जाती है back muscles से बट जब हमारा goal है back muscles को grow करने का तो जब back ही failure reach नहीं कर रही तो फिर फायदा कोई नहीं हो रहा है उस case में pull ups को करने का क्योंकि पहले ही हमारी core muscles और बाकी सबी stabilizing muscles जो है वो failure reach कर जाती है तो उस case में कोई फायदा नहीं होता है जब वो stabilizing muscles failure reach करती है तो हमारी body swing करने लगती है जूलने लगती है बट यहीं अगर हम देखे lat pull down में तो lat pull down जादा friendly साबित होती है इस case में क्योंकि वहाँ पे ना तो stabilizing की ज़रूरत है और ना ही आपको खुद का पूरा body weight pull करना होता है तो beginner के point of view से देखें या फिर हम एक उस बंदे के point of view से देखें जिसे pull ups नहीं करने आते हैं तो उसके लिए lat pull down जादा friendly exercise होती है no doubt pull ups is one of the best exercise to build back muscles बट इस case में आप खुद सोच के देखें जिस बंदे को specifically back muscles ही grow करनी है वो अपना इतना जादा time dedicate करेगा पहले pull ups सीखने में तो उस movement वे अपनी stabilizing muscles को better करने में तो बहुत जादा time consuming हो जाता है और उसके लिए time waste भी थावित हो सकती है या exercise अब बात करता हूँ उन लोगों के जिने pull ups करने आते हैं तो देखें आप उन्हें back workout में pull ups को भी include कर सकते हैं lat pull down तो जरूर करें बट pull ups भी कर सकते हैं उससे होगा कि आपका overall workout का volume increase होगा और muscle hypertrophy, muscle growth के लिए आप जितना जादा work कर रहे हैं failure तक रीच कर रहे हैं उतना ही beneficial है आपकी muscle growth के लिए और तीसरा में उन लोगों की बात करूंगा जो लोग 10 से जादा pull ups कर लेते हैं तो मैं resistance band से lat pull down करता हूँ बट हां मैं इन दोनों exercises को include रखता हूँ क्योंकि back muscles की growth के साथ-साथ मेरा interest calisthenics में भी है तो इसलिए pull ups में तो करता ही करता हूँ इससे मेरा overall workout का volume increase होता है और मेरी back muscles भी better तरीके से grow करती है बट इस totally up to you अगर आपका solely goal है सिरक और सिर्फ back muscles grow करना तो lat pull down आपकी पहली priority होनी चाहिए rather than pull ups अगर आप pull ups कर लेते हैं तो अपना workout volume बढ़ाने के लिए आप उसे include कर सकते हैं अपने workout में that's totally up to you तो ये था दोस्तों आज का video and I hope आप लोग कोई video अच्छा लगा होगा तो please इस video को like करें, share करें और मैं मिलता हूँ आप लोगों से अपने अगले video में